तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे एक और नए वीडियो में। तो आज हम बात करने जा रहे हैं एक डिफरेंट वीडियो की। जैसा कि मेरा वीडियो आप देखते होंगे, मैंने आपको इलेक्ट्रिक स्कूटी के बारे में, बाइक के बारे में और कार के बारे में मैं आज बताने को आप बताने के लिए आपके आया था सीकर में। तो सीकर में मैं Tata motors के यहाँ पे गया था, तभी मेरे को एक बड़ा ट्रक दिखा, जैसा कि वो एक कैरिंग कमर्शियल व्हीकल था। तो आपने ऐसे ट्रक बहुत ही ज़्यादा देखे होंगे, जैसा कि कार कंपनी काम में लेती हैं। तो ये जो ट्रक है आपने बाहर से बहुत ही बार देखा होगा, लेकिन आज मैं आपको इसका review अंदर से आपको बताऊंगा कि क्या-क्या इसके अंदर, कितनी गाड़ियाँ इसके अंदर आ सकती हैं, कितनी इसमें स्पेस है, क्या इसका खर्च है, कितने किलोमीटर ये चलता है और क्या-क्या इसमें सेफ्टी का ध्यान रखते हैं गाड़ियों के। जैसा कि एक गाड़ी आपको जो नेक्सॉन है वो चौदह से अठारह लाख तक आपको देखने को मिलती है। जैसे कि इतनी महंगी गाड़ियों की कितनी आपको सेफ्टी देखने को मिलती है इसके अंदर। तो हम इसके अंदर से देखो आपको दिखा रहे हैं कि ये एक बहुत ही बड़ा अंदर से एक हॉल टाइप एरिया है, जिसके अंदर ऊपर और नीचे दोनों तरफ आपको, जैसा कि आप सामने देख रहे हो कि नेक्सॉन ब्लैक कलर में आपको खड़ी नज़र आ रही है। तो ये जो भैया हैं वो इनको अनलोड कर रहे हैं यहाँ पे। तो ये जो आगे आगे सबसे आगे नेक्सॉन है उसको अब अनलोड करेंगे। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, अब ये भैया इन लॉक को यहाँ से रिमूव कर रहे हैं ताकि ये जो कार है वो आसानी से नीचे अनलोड हो सके। तो ये लॉक हैं, पूरी सेफ्टी का यहाँ पे ध्यान रखते हुए आराम से ये लॉक को उतार रहे हैं और इन स्टेयर्स को अब हाइड्रोलिक की मदद मदद से इनको नीचे करा जाएगा। तो जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि अभी ये थोड़ी कुछ ही मिनटों में ये नेक्सॉन आपको बाहर अनलोड होएगी। तो अब ये भैया यहाँ पे अपना जो काम है वो कर रहे हैं और अब हाइड्रोलिक की मदद से इनको भैया नीचे करेंगे। तो आपको इसमें आपने इसको बाहर से ही बहुत बार देखा होगा, आपको आपने इसको अंदर से नहीं देखा होगा। तो आज मैं आपके इसको पूरी जानकारी दूंगा कि कितनी कार आती है इसके अंदर में और कितना ये बड़ा इसमें आप कितनी की mid size SUV, SUV type या और भी तरह के व्हीकल कितनी इसमें अंदर आ सकते हैं और क्या इस जो कार्गो ट्रक की कीमत क्या रहेगी और क्या इसकी सैलरी रहती है और क्या-क्या जिम्मेदारियां जो इसको कैरी करता है उसके ऊपर रहती हैं कंपनी के ओर से। तो अभी ये जो कार है वो पूरी तरह अनलॉक नहीं हुई है, अनलॉक करेंगे और इसको मैं आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में कि इसको बाहर ये भैया कैसे निकाल दें। तो ये सामने आपको दिख रही है कि ये थोड़ी ऊपर है, ऊपर जो आखिरी की कार होती है पास में, केबिन के पास में, वो थोड़ी ऊपर माउंटेड होती है। तो अभी भैया इसको हाइड्रोलिक की मदद से इन स्टेयर्स को नीचे वाली स्टेयर्स के बराबर लाएंगे, फिर आराम से इसको बाहर निकालेंगे। तो अभी देख रहे हो भैया यहाँ पे जो लॉक हैं उनको रिमूव कर रहे हैं। तो देखते रहिए कि रिमूव करने के बाद में आप इससे कार को बाहर निकलते हुए। तो इस वीडियो में इस वीडियो में हमने भैया से भी जानकारी ली कि क्या क्या सेफ्टी रखते हैं वो, कितने साल का उनका एक्सपीरियंस है और क्या क्या उन पे जिम्मेदारियां हैं कार कैरी करते हुए करते समय में, और क्या क्या उनकी सैलरी है और वो टेंडर बेस पे काम करते हैं या कंपनी उनसे उनसे खुद कांटेक्ट करती है। तो अभी ये कार आप अनलोड होते हुए देखोगे। जैसा कि आप देख रहे हो भैया अब हाइड्रोलिक की मदद से इन जो स्टेयर्स हैं उनको अप और डाउन कर रहे हैं और जब ये दोनों बराबर में आ जाएंगे तब ये कार इजीली नीचे अनलोड हो सकेगी।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and
तो जैसा कि आप अब सामने देख रहे हो कि हाइड्रोलिक की मदद से भैया ने इन जो स्टेयर्स हैं उनको नीचे वाले स्टेयर्स के एकदम लेवल में या बराबर में ला दिया है। तो अब ये गाड़ी यहाँ से अनलोड होगी। तो अब आप वीडियो में बने रहे हैं और वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, subscribe ज़रूर करें। ऐसे ही वीडियो के लिए आपको मैं कुछ डिफरेंट आज मैं मेरे चैनल पे वीडियो लाया हूँ तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए All Rounder Review को subscribe ज़रूर कर लें। और ये देखिए अब ये गाड़ी यहाँ पे जो नेक्सॉन है, लास्ट की नेक्सॉन है, वो अब अनलोड हो रही है। तो आप जैसे देख सकते हैं कि इसको बैंक लाया गया है।
और कुछ गाड़ियाँ यहाँ पे पहले से भी अनलोड हो। जैसा कि आप देख रहे हो कुछ गाड़ियाँ साइड में यहाँ पे खड़ी हैं। तो मैं थोड़ा लेट हो गया था, मैं नेक्सॉन ईवी का मैक्स का यहाँ पे review करने आया था, लेकिन मैंने सोचा कि व्यूअरों को कुछ डिफरेंट दिखाते हैं। व्यूअरों ने इस जो कार्गो ट्रक है उसको बाहर से तो बहुत बार देखा है, लेकिन अंदर से नहीं देखा कि क्या क्या इसमें कितनी गाड़ियाँ आती है, क्या क्या सेफ्टी फीचर्स हैं। तो ये कार अनलोड हो गई है। तो इसमें कुल आपको जो मिड साइज़ माइक्रो एसयूवी इसको टाटा क्लेम करती है, तो ये इतनी साइज़ की जो कार है वो आपको सात से आठ कार इसमें आपको इजीली आ सकती है। तो तीन कार अब हमने अनलोड की दी, पूरी unloading की वीडियो में आपको दिखाऊंगा, वीडियो में अंत तक बने रहें। तो जैसा कि आप सामने देख रहे हो कि ये जो नेक्सॉन है ब्लैक कलर में, ग्रे कलर में, सॉरी ग्रे कलर में जो नेक्सॉन है वो अभी अनलोड हो रही है। ये जो जो लास्ट की कार रहती है वो सबसे ऊपर रहती है, तो इसको थोड़ा अनलोड करना थोड़ा मुश्किल का काम है और ये बड़ा ही डिफ़िकल्ट काम है। इसमें थोड़ी सी भी लापरवाही हुई तो बहुत ही बड़ा नुकसान हो सकता है। तो अब देखो भैया ने ये गाड़ी स्टार्ट कर ली है और अब ये अनलोड होने जा रही है। तो देखिए धीरे धीरे भैया इसको आगे ला रहे हैं। ये देखिए भैया ने इसको स्टार्ट कर लिया है और ये अभी अनलोड होगी। तो वीडियो में बने रहें। ये देखिए पूरी सावधानी पूर्वक भैया इसको बाहर अनलोड कर रहे हैं। ये देखिए, तो इस चीज इस काम में बहुत ही सावधानी रखनी पड़ती है। ये देखिए ये अनलोड हो रही है और ये यहाँ पे साइड में अब भैया पार्क कर रहे हैं। तो ये अपनी शायद चौथी कार है, फोर्थ कार है जो अनलोड हुई है। तो अभी चार कार तो अनलोड हो चुकी हैं और चार कार अभी ट्रक के अंदर हैं, रिमेनिंग है, जो कि ऊपर वाले पोर्शन में दो पोर्शन इसमें होते हैं, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर। तो पूरा काम इसमें हाइड्रोलिक की मदद से आपको देखने को मिलता है। और जो भैया का ओपिनियन है कि भैया का क्या-क्या एक्सपीरियंस है, कि कितने साल का एक्सपीरियंस है, क्या एक्सपीरियंस है, इतने साल में कोई उनकी शिकायत भी आई है या नहीं आई है, जो पूरी आपको इस वीडियो में जानकारी दूंगा। और <clears throat> जो ये डस्ट देख रहे हो ये तो कुछ नहीं है, ये तो जब लोड और अनलोड की जाती है तब डस्ट लग जाती है, लेकिन डेंटिंग, डेंट और इसमें पेंट का इश्यू जो बाहर एक्सटर्नल है वो इनकी जिम्मेदारी होती है कि कुछ भी स्क्रैच वगैरह लगा हुआ है तो इनको वो रुपए इनके इनको पे करने पड़ेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो, इसका इंटीरियर दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये कार यहाँ पे पार्क की हुई है, जिस जैसा कि आप देख रहे हो, चार कार हमने अभी तक अनलोड की हैं इसके अंदर। तो अभी जो ऊपर वाली है, ये देखिए हाइड्रोलिक की मदद से इनको भैया नीचे कर रहे हैं। ये जो सेकंड फ्लोर की कार है वो अभी अनलोड करते हुए मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए धीरे धीरे नीचे ला रहे हैं भैया और इसके अब लॉक भैया रिमूव करेंगे। तो आप चैनल पे बने रहें, वीडियो पे बने रहें। सभी कारों को अनलोड करते हुए मैं आज आपके लिए ये वीडियो लाया हूँ, तो देखते रहें। तो अभी इसके जो लॉक हैं वो भैया रिमूव कर रहे हैं। तो इसमें आपको चार लॉक देखने को मिलते हैं कि चारों टायर के, चारों टायरों के ये लॉक लगाते हैं। और ये जो लॉक हैं वो बहुत ही टाइट रहते हैं और इसमें पूरा सेंसर से काम करता है कि जो भी कार अपनी टाइट नहीं बनी है, टाइट नहीं है, जब सेंसर आपको अलार्म आगे केबिन में पहुंचा देंगे। तो अभी आप देख सकते हो कि ये कार अनलोड होने जा रही है। तो देखिए ये इजीली ऐसे जो कार्गो ट्रक है उसमें से हम कार रिमूव रिमूव या अनलोड करते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, लाइक share comment ज़रूर करें और ऐसे वीडियो देखने के लिए All Rounder Review को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।